नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel DeepsEducation में। आज मैं आपके सामने CTET, स्टेट के विभिन्न टेट जैसे MPTET, Rajasthan TET, Haryana TET आदि एग्ज़ाम्स के में आने वाले सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि पिछले पेपर में आए हुए हैं और आपके दोहरान के लिए अति महत्वपूर्ण है, उनका उनमें से कुछ प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले जो प्रश्न है वो है आपके गद्यांश का प्रश्न है, गद्यांश से संबंधित प्रश्न है आपका। गद्यांश को पहले हमें पढ़ना है, अच्छे से उसे समझना है। आप गद्यांश की अगर प्रैक्टिस करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा गद्यांश आपको अगर चुनने हैं तो आप कक्षा नौ और कक्षा दस की हिंदी की पुस्तकें पढ़ें, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होंगी। तो गद्यांश को पढ़ते हैं हम। भगवान परलोक चला गया, घर में जो कुछ चूनी भूसी थी सो उसे विदा करने में चली गई। नहीं रहा तो क्या, तड़के सुबह उठते ही भूख से बिलबिलाने लगे। दादी ने उन्हें खाने के लिए खरबूजे दे दिए, लेकिन बहू को क्या देती। बहू का बदन बुखार से तवे की तरह तप रहा था। अब बेटे के बिना बुढ़िया को दुअन्नी चवन्नी भी कौन उधार देता। बुढ़िया रोते रोते और आंखें पोंछते पोंछते भगवान के बटोरे हुए खरबूजे डलिया में समेटकर बाजार की ओर चली। और चारा भी क्या था। बुढ़िया खरबूजे बेचने का साहस करके आई थी, परंतु सिर पर चादर लपेटे, सिर को घुटनों पर टिकाए हुए फफक फफक कर रो रही थी। कल जिसका बेटा चल बसा, आज वह बाजार में सौदा बेचने चली है। हाय रे पत्थर दिल। उस पुत्र वियोगिनी के दुख का अंदाजा लगाने के लिए पिछले साल अपने पड़ोस में पुत्र की मृत्यु से दुखी माता की वह बात सोचने लगा। वह संभ्रांत महिला पुत्र की मृत्यु के बाद अढ़ाई मास तक पलंग से उठ न सकी थी। उन्हें पंद्रह पंद्रह मिनट बाद भी पुत्र वियोग से मूर्छा आ जाती थी और मूर्छा न आने की अवस्था में आंखों से आंसू ना रुक सकते थे। दो दो डॉक्टर हरदम सिरहाने बैठे रहते थे, हरदम सिर पर बर्फ रखी जाती थी। शहर भर के लोगों के मन उस पुत्र शोक से द्रवित हो उठे। जब मन को सूझ का रास्ता नहीं मिलता तो बेचैनी से कदम तेज हो जाते हैं। उसी हालत में नाक ऊपर उठाए राह चलते से चलतों से ठोकरें खाता मैं चला जा रहा था। सोच रहा था शोक करने, गम मनाने के लिए भी सहूलियत चाहिए और दुखी होने का भी एक अधिकार होता है। तो ये था हमारा गद्यांश। अब गद्यांश में सीबीएसई के द्वारा जो बदलाव किए गए हैं, पहले मैं आपको उनको बताती हूँ, फिर हम उसके प्रश्न को हल करेंगे। पहले गद्यांश में के बीच में से ही प्रश्न निकलेंगे, गद्यांश के बीच में से ही आपके पास उत्तर आएंगे, गद्यांश के बाहर कुछ नहीं आएगा। लेकिन जो केस स्टडी से संबंधित प्रश्न हैं वो अब गद्यांश में चयन किए जाते हैं, गद्यांश में पूछे जाते हैं। अब केस स्टडी से संबंधित प्रश्न जो है वो आपके पूर्व ज्ञान से संबंधित होंगे। पूर्व ज्ञान अर्थात हिंदी में, सामान्य हिंदी में पूर्व ज्ञान का संबंध है आपकी व्याकरण, और व्याकरण के जो आपके रचना भाग में जो विषय आते हैं, जो विषय वस्तु आती है, जैसे पर्यायवाची, मुहावरे, लिंग, विलोम, वचन, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उन सभी का, ऐसे ही सभी विषयों का समावेश इसमें किया जाता है और इनसे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। चाहे आपको एक विलोम दे देंगे, उसका कोई शब्द दे देंगे, उसका विलोम पूछेंगे। इस तरीके से आप प्रश्न देखिए आप पहले। <clears throat> और वैसे दूसरा गद्यांश को पढ़ने का जो नियम होता है वो ये होता है कि पहले हम उसके प्रश्न देखें, फिर गद्यांश को पढ़ें। तो अब प्रश्न है इसमें, बेटे की मृत्यु के दूसरे दिन ही कौन खरबूजे बेचने बाजार जाता है? गद्यांश आपने पढ़ा, एक छोटी सी कहानी की तरह था, एक बुढ़िया की कहानी बताई गई है जो कि बेटे की मृत्यु के शोक से द्रवित है, लेकिन मजबूरी है उसको कि उसको खरबूजे बेचने ही हैं ताकि उसके परिवार का गुजारा चल सके। तो यहाँ पे कौन खरबूजे बेचने बाजार जाता है? तो उसका सही उत्तर है बुढ़िया, पुत्र, डॉक्टर या बहू। तो इसका सही उत्तर होगा बुढ़िया। दूसरा जो प्रश्न है आपके पास वो आता है, प्रस्तुत गद्य में किस पीड़ा का मार्मिक अंकन रेखांकन किया गया है? किसकी पीड़ा यहाँ पूछी गई, किस पीड़ा का किया गया है? पिता की मृत्यु का, माँ की मृत्यु का, बेटे की मृत्यु का या बेटे की मृत्यु का? तो जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा बेटे की मृत्यु का।
तीसरा जो प्रश्न है, मूर्छित का विलोम शब्द क्या है? आप पहले मूर्छित का अर्थ सोचिए कि क्या होता है। मूर्छित जिसको मूर्छा आ जाती है, यानी कि जिसको होश नहीं रहता, जिसको चेतना नहीं रहती, उसको मूर्छित कहा जाता है। तो यहाँ मूर्छित का जो विलोम शब्द होगा वो होगा सचेत, जंगम, जड़, मिश्रित। सचेत का अर्थ होता है जिसमें चेतना होती है, यानी कि जो जिसको होश होता है। तो पहले में ही हमें अपना उत्तर मिल गया, हमें तीन ऑप्शन देने की देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं। कई बार दो शब्दों को भी दे दिया जाता है जिनका अर्थ समान हो, समान होता है। तो दूसरा देखिए, इसका है जंगम। जंगम कब के होता है? जो चलता फिरता है। जड़ जो एक ही जगह स्थापित रहता है। मिश्रित जो मिला जुला होता है। तो लेकिन हमें जब इसमें पहले में उत्तर मिल गया तो इसका उत्तर होगा सचेत। हमारा जो अगला प्रश्न है वो देखिए, खरबूजा शब्द निम्न में से क्या है? ज़्यादातर जो फलों के नाम होते हैं वो पुल्लिंग में गिने जाते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं हमारे पास पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, इनमें से कोई नहीं है, उभयलिंग मैंने आपको जैसे पहले बताया था, तो खरबूजा हमारे पास पुल्लिंग है। अगला जो प्रश्न है हमारा, भूख से बिलबिलाने का अर्थ क्या है? भूख से बिलबिलाना, भूख से तड़पना। हम भूख से कब तड़पते हैं? जब हमें बहुत ज़्यादा भूख लगी होती है। तो इसके ऑप्शन देखते हैं। अत्यधिक भूखा होना, हमें हमारे पहले ही ऑप्शन में इसका उत्तर मिल गया है, फिर भी हम दूसरे ऑप्शंस को एक बार नज़र फेरते हैं। भूख ना लगना, भूखंड भूल जाना। तो अत्यधिक भूखा होना हमारे पास हमारा अर्थ आ गया है, उत्तर आ गया है। तो इसका सही ऑप्शन होगा अत्यधिक भूखा होना। <clears throat> तवे की तरह तपना, तवे की तरह तपना, जब हम चूल्हे पे तवे को रखेंगे तो तवा क्या होगा? गर्म होगा। तो इसका ऑप्शन हम देखते हैं, अत्यधिक गर्म होना, तवे पर रोटी बनाना, तवे जैसा चिकना या तवे की तरह काला होना। तो इसका अर्थ हमें मिलेगा अत्यधिक गर्म होना। तो पहला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक शोक या गम मनाने के लिए भी क्या ज़रूरी मानता है? तो अंतिम जो लाइन है आपकी गद्यांश की, वो इसका उत्तर इसमें आपको मिल जाएगा। अब पहले आप ऑप्शन देखिए, समझदारी, साहस, सहानुभूति या सहूलियत। तो अंतिम लाइन हमारी है कि उसी हालत में नाक ऊपर उठाए सो राह चलतों से ठोकरे खाता मैं चला जा रहा था, सोच रहा था शोक करने गम मनाने के लिए भी सहूलियत चाहिए। तो शोक या गम मनाने के लिए क्या चाहिए? सहूलियत। इसका उत्तर है सहूलियत। धन्यवाद।
वीडियो कैसी लगी कमेंट इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो। अगर कोई डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए गए हैं, कृपया उन पर जाइए और अपना जो भी आपका डाउट है कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आगे की जो वीडियोस देखने के लिए, आगे के अभ्यास करने के लिए। अगर आपको इन प्रश्नों की पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप, डिस्क्रिप्शन में आपके पास लिंक दिया गया है, आप वहाँ से आप इसकी पीडीएफ भी मंगवा सकते हैं। धन्यवाद।